चलिए मिलाता हूँ Hibiscus के उन प्यारे मित्रों से जो इसका साथ छोड़ना ही नहीं चाहते हैं। इसको हम दोस्तों थ्री मेथड से रिमूव कर सकते हैं। इन तीनों मेथड से आप रिजल्ट देख सकते हैं। आफ्टर वाला फोटो देखिए और बिफोर वाले फोटो फिर से देखना। इसके बाद दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा ऐसा कौन सा फर्टिलाइज़र डालेंगे जिससे आपका प्लांट और ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाएगा और ज़्यादा फ्लावर देगा। ये चिपचिपे कीड़े दोस्तों ज़्यादातर Hibiscus के पौधे के ऊपर बहुत ज़्यादा हैवी अटैक करते हैं, क्योंकि ये उसका फेवरेट प्लांट होता है। इसका रस पीने से इनको काफ़ी मज़ा आता है। एक दिन भी आपने ध्यान नहीं दिया तो अगले ही दिन आपके Hibiscus के पौधों के ऊपर अच्छा खासा अटैक हो जाएगा और ये दिन दुगनी रात चौगनी बढ़ता ही रहता है। गुड़ेल के पौधे को अगर आपने छाया में रख दिया तो डेफिनेटली ये अटैक और ज़्यादा बढ़ जाएगा। थ्री मेथड से हम Hibiscus के पौधे को इन चिपचिपे कीड़ों मेलीबग से बचा सकते हैं। हम सोचते हैं कि चींटियाँ इनको लेके आती है, बट एक्चुअल में दोस्तों यहाँ पर ध्यान से देखें किस तरह से ये चल रहे हैं। एक पौधे से दूसरे पौधे में ये इजीली चले जाते हैं। मेथड नंबर वन है इनको मैनुअली रिमूव करना, और यहाँ पर दोस्तों हम एक ब्रश का यूज़ करेंगे और कोशिश करना कि आपके मेलीबग सारे के सारे इस टब के अंदर ही इकट्ठे हो जाए, क्योंकि अगर ये इधर उधर गिरे तो ये डेफिनेटली चल के दूसरे पौधों में चले जाएंगे, पूरे गार्डन को ख़राब कर देंगे। इसलिए ब्रश लीजिए और हल्के हाथों से इनको रब करिए और ये अपने आप इस टब के अंदर गिरने लग जाएंगे। हालांकि मुझे ये चिपचिपापन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। इस मेथड में छोटे-छोटे जो हमारे मेलीबग होते हैं वो दोस्तों बिल्कुल भी इस पौधे से निकल नहीं पाएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ना कितना चिपचिपापन है इस कीड़ों के अंदर और हमारे पौधों को किस तरह से जकड़ रखा है। इस हमारे फर्स्ट मेथड को आप तभी यूज़ करना जब आपको बहुत कम मेलीबग नजर आए। अब ये दोस्तों मेलीबग की स्टेज टू है, इसलिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे method number two. Method number two है दोस्तों, आपको वाटर की हेल्प लेनी होगी और आपके सारे मेलीबग को अपने प्लांट से हटाना होगा। यहाँ पर आपको यूज़ करना है एक स्प्रे पंप। ये काम दोस्तों आप पंप के द्वारा ही कर सकते हैं। आपके पंप में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर होता है और उस प्रेशर से जैसे ही वाटर मेलीबग को टकराता है आपके सारे मेलीबग नीचे की तरफ गिर जाते हैं। नीचे से टब बिल्कुल भी मत हटाना, क्योंकि अगर मेलीबग इधर उधर स्किप हो गए तो ये फिर से सेम प्लांट पर आ जाएंगे। और ये रहा इसका फाइनल रिजल्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं नियरली 80% ऑफ द mealybug हमने रिमूव कर दिए हैं। अब यहाँ पर जो बचे कुचे मेलीबग है वो दोस्तों मेथड नंबर थ्री से ही जाएंगे। मेथड नंबर थ्री बहुत इंपॉर्टेंट है और उसमें आपको गमले को सुला कर ही यूज़ करना है, क्योंकि उसमें हम ऐसी चीज़ें यूज़ करेंगे जो हम नहीं चाहेंगे मिट्टी में आए। अब जो बचे हुए मेलीबग है दोस्तों इनको डिस्पोज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इनको आप अपने बेसिन में ड्रेन कर लीजिए और जब भी आप पानी से हाथ धोएंगे, साबुन से हाथ धोएंगे तो ये ऑटोमेटिक साबुन के सोप वाटर से मर जाएंगे। मेथड नंबर थ्री में दोस्तों सेम पंप का यूज़ करना है, बट यहाँ पर आपको थ्री मोर आइटम इंक्लूड करने हैं, जिसमें सबसे पहला है लिक्विड हैंड वॉश, जिसमें हम डेटॉल यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद है नीम ऑयल, यहाँ पर दोस्तों उगाओ कंपनी का हम यूज़ करेंगे। और ये है दोस्तों सर्फ, आप कोई भी कंपनी का सर्फ यूज़ कर सकते हैं, बट आपको इसकी क्वान्टिटी ज़्यादा यूज़ नहीं करनी है। हमारा स्प्रे पंप नियरली दो लीटर के आसपास का है, तो यहाँ पर हमारा हैंड वॉश हम यूज़ करने वाले हैं नियरली बीस बूंदों के आसपास। तो नियरली तीन से चार बार हम इसको पंच देंगे, जिसमें ट्वेंटी बूंदें कवर हो जाएगी।
नेक्स्ट यूज़ करेंगे सर्फ। मेलीबग के ऊपर जो चिपचिपा पदार्थ होता है उसमें दोस्तों ये बहुत कारगर है, उसको हटा के उसकी स्किन को डैमेज करने के बहुत काम आता है सर्फ। फाइनली हम यूज़ करें नीम ऑयल। यहाँ पर दोस्तों आप पचास रुपये से लेके स्टार्टिंग हो जाती है नीम ऑयल की, तो आप कोई भी नीम ऑयल यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास ये पड़ा हुआ था तो हम इसको यूज़ करेंगे। नियरली बीस बूंदों के आसपास यूज़ करेंगे, मतलब एक लीटर में दस बूंदे, दो लीटर में बीस बूंदे। नीम ऑयल दोस्तों एक हर्बल इंसेक्टिसाइड है जो एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। इसमें केमिकल ना होने की वजह से हम काफ़ी सारे प्लांट्स के ऊपर, फ्रूट्स के ऊपर यूज़ कर सकते हैं और हमारे प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं होता है। हमने ये तीनों आइटम यूज़ करे हैं और ये हंड्रेड परसेंट वाटर सोल्यूबल सारे के सारे। तो अब यहाँ पर आप अपने स्प्रे को हल्का सा शेक करिए और बस आपका सोल्यूबल मिक्स हो चुका है। चलिए प्लांट पे लगा देते हैं। देखो हमारे प्लांट की हालत कितनी ख़राब कर दी, फ्लावर कभी ऐसे टेढ़ा होता ही नहीं है, इन्होंने खा खा के हमारे प्लांट को कैसा टेढ़ा कर दिया। चलिए दोस्तों सब मेलीबग को मार देते हैं। यहाँ पर हम हमारे पॉट को नीचे की तरफ सुलाएंगे क्योंकि हमने जो सॉल्यूबल बनाया है उसमें साबुन और सर्फ मिला हुआ है और वो मिट्टी के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है, प्लांट की हेल्थ खराब ही हो जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों देखो किस तरह से हमको इसको जेट स्प्रे देना है। आपके प्लांट की जितनी भी स्टार्टिंग या फिर ग्रोइंग ब्रांच है वहाँ पर मेलीबग का सबसे ज़्यादा अटैक होता है, तो वहाँ पर पहले जेट स्प्रे दीजिए और फिर ओवरऑल प्लांट के ऊपर आपको एक छोटा सा स्प्रे देना है, जिससे छोटे छोटे जितने भी मेलीबग जो स्टार्टिंग में मैंने दिखाए थे, जो चल रहे थे, उन सबको भी मारने में हमारी हेल्प करेगा ये। अभी तक आप में से किसी ने नोटिस करा या नहीं करा है, हमने थ्री टू फोर अलग अलग वैरायटी ऑफ Hibiscus प्लांट को साथ में बांध रखा है और अलग से एक पॉट में ग्रो कर रखा है। इसका एक डिटेल वीडियो आने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि एक बहुत प्यारा वीडियो Hibiscus के ऊपर डालने वाला हूँ। मेलीबग की समस्या इतनी आसानी से नहीं जाने वाली, तो इस मेथड को आप नियरली दो से तीन बार रिपीट कर सकते हैं। आफ्टर एवरी टू डेज़ आप प्लांट की हेल्थ भी चेक करते रहिए, प्लांट में ग्रोथ भी हो रही है वो भी चेक करना है और उसके बाद आप सेम मेथड यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेलीबग अटैक कम नज़र आ रहा है तो फर्स्ट और सेकंड मेथड ही यूज़ करना। ये तीसरा मेथड दोस्तों तभी यूज़ करना जब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पर आपके मेलीबग अटैक हो गया हो। अब यहाँ पर आपको समय का भी ध्यान रखना है, आपको ये सारा काम चार बजे के बाद ही करना है। अगर सनलाइट में करेंगे तो सर्फ के अंदर जो जितना भी कास्टिक सोडा होता है उससे आपके पौधे को नुकसान हो सकता है, इसलिए कोशिश करें चार बजे के बाद करें और नेक्स्ट डे आप अपने प्लांट को धो दीजिए। फाइनली कैसा लगा आपको रिजल्ट? यहाँ पर देखिए हमारा प्लांट कितना ज़्यादा क्लीन हो चुका है, एक भी मेलीबग नहीं है क्योंकि मेथड नंबर थ्री काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और मेथड नंबर वन से पहले हमारा मेलीबग अटैक कुछ इस तरीके से था, पूरे प्लांट के ऊपर मेलीबग ही मेलीबग थे, बट अब हमारा प्लांट मेलीबग फ्री है। हमारे Hibiscus के ऊपर एक भी मेलीबग अभी यहाँ पर मौजूद नहीं होगा क्योंकि हमने सभी के सभी मार दिए। ये उसका डिटेल प्रूफ है। यहाँ पर पूरे पौधे को देखिए आप, बिल्कुल यहाँ पर एक भी वाइट कलर का आपको कुछ भी पॉइंट या डॉट नज़र नहीं आ रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे प्लांट की एनर्जी सब मेलीबग ने चूस ली थी, तो इनको फिर से री एनर्जी देने के लिए हमें कुछ फर्टिलाइज़र देने होंगे जिससे हमारे प्लांट की एक तो फ्लावर ड्रॉप वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और यहाँ पर जो हल्के फुल्के टेढ़े हो चुके हैं हमारे पौधे, इसको भी सही करना ज़रूरी है। उसके लिए दोस्तों हम यूज़ करेंगे ये हमारा एक चम्मच मैजिकल फर्टिलाइज़र। दोस्तों ये बहुत कारगर है, हमारे किसी भी प्लांट के लिए अमृत के जैसा है। आपको सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच यूज़ करना है एक लीटर के अंदर और इससे आपका Hibiscus प्लांट फिर से रीग्रो होगा और बहुत सारे फ्लावर देगा।
अच्छे से मिक्स करने के बाद ही आपको ये देना है प्लांट के अंदर, बट देने का तरीका भी थोड़ा सा डिफरेंट होगा। अब यहाँ पर दोस्तों हम कोशिश करेंगे हमारे Hibiscus की जड़ों में डायरेक्टली ये फर्टिलाइज़र चला जाए। तो डायरेक्टली सॉइल के अंदर डालेंगे तो ऊपर की लेयर पर रहेगा, बट इस तरह से आपके जड़ों के अंदर तक जाएगा। आपको एक टूल लेना है और इसके अंदर होल्स करने हैं पॉट के अंदर। नियरली दस इंच के आसपास का होल सही रहता है, क्योंकि नीचे की तरफ ही रूट्स ग्रो होती है। और बस अपना सारा का सारा जितना भी लिक्विड फर्टिलाइज़र आपने बनाया है ये डाल दीजिए। ये फर्टिलाइज़र दो तरीके से आता है, ग्रैनुअल में आता है और लिक्विड में आता है, और इसका नाम है सीवीड एक्सट्रैक्ट। आपके प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। एंड फाइनली रिजल्ट कुछ ऐसा होगा, हमारा Hibiscus हेल्दी हो जाएगा और बहुत सारे फ्लावर देगा। कन्फ्यूजन बिल्कुल मत रखना, रेड और येलो फ्लावर एक ही प्लांट में से है। आने वाले वीडियोस में ज़रूर मैं इसका खुलासा करूंगा। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं।